Hi everyone, welcome to our YouTube channel Black Diamond. तो एक बहुत अच्छी वैकेंसी निकल रही है जो बहुत ज़्यादा सर्कुलेट हो रही है ओएमसी की तरफ से। OMC Odisha mineral corporation limited की तरफ से एक वैकेंसी निकल रही है जो कि सर्कुलेट हो रही है, जिसमें Foreman का, सर्वेयर का, Mine Mate का वैकेंसी निकाला गया है। तो ये बहुत ज़्यादा सर्कुलेट किया जा रहा है, अलग अलग व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड किया जा रहा है। तो सबसे पहले तो हम लोग ये देखते हैं कि क्या वाकई में ये वैकेंसी निकाला गया है कंपनी की तौर से, वाकई में ये सही है या गलत है। तो इसको ऑथेंटिकेट करने के लिए आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। यहाँ पे मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन कर रहा हूँ और यहाँ पे आपको टाइप करना है ओ एम सी, चूँकि वो एम सी की तरफ से निकाला गया है तो उसको आप सर्च करेंगे तो जो सबसे पहला नंबर पे आएगा उड़ीसा माइनिंग कॉरपोरेशन, ये कंपनी है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। ओ एम सी का जब साइट खुल जाएगा तो यहाँ पे न्यू अपॉर्चुनिटीज़ में आपको सर्च करना है कि क्या वाकई में वैकेंसी आया है कि नहीं आया है। तो इसके लिए आप स्क्रॉल करेंगे और ऊपर में राइट साइड में पांच लाइनिंग आएगा ऐसे, उसको आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है और रिक्वायरमेंट सेक्शन में टैप करना है। रिक्वायरमेंट सेक्शन में जब आप टैप करेंगे तो आपके सामने जितने भी रिक्वायरमेंट होंगे वो सभी खुल जाएंगे। जैसे यहाँ पे एक आ रहा है advertisement for requirement for the regular post of foreman mining surveyor and mining mate walk in interview, ठीक है। इसके नीचे नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट का अलग से एडवर्टाइजमेंट निकाला गया है, है ना। दो दो एडवर्टाइजमेंट एक्चुअली इसमें है। तो पहले हम लोग ऊपर वाला को देख लेते हैं एक बार। तो सबसे पहले हम लोग ऊपर वाले को टैप करेंगे। टैप करने के बाद ये डाउनलोड हो जाएगा, चूँकि मेरा ऑलरेडी डाउनलोड है इसलिए ओपन हो गया। तो देखिए ये वही वाला वैकेंसी है जो सर्कुलेट किया जा रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो वैकेंसी है ये पूरी तरीके से सही है, ये वैकेंसी गलत नहीं है, ये सही वैकेंसी है। अब हम लोग इसके बारे में बात करेंगे कि कौन भर सकता है, कौन नहीं भर सकता है। Diploma Mining किए हैं, Foreman वाले नहीं हैं, ओवरमैन सर्टिफिकेट होल्डर है तो भर सकते हैं क्या, है ना। Mine Mate नहीं है, माइनिंग सरदार सर्टिफिकेट है तो भर सकते हैं क्या, सब चीज़ हम लोग डिटेल में देखेंगे। सबसे पहले ओएमसी के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। ओएमसी का पूरा फुल फॉर्म है उड़ीसा माइनिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड। ये एक स्टेट गवर्नमेंट की कंपनी है। झारखंड स्टेट का जैसे Jharkhand mineral development corporation limited है, उसी तरह से उड़ीसा गवर्नमेंट का ये स्टेट गवर्नमेंट की कंपनी है जो कि बहुत सारे माइनिंग मिनरल का माइनिंग करती है। और ये एक गोल्ड कैटेगरी का पीएसयू है, पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस बोलते हैं हम लोग। ये सरकारी कंपनी है, गुजरात सॉरी उड़ीसा गवर्नमेंट का ये कंपनी है, उड़ीसा गवर्नमेंट का कंपनी है जो कि माइनिंग का काम करती है, ट्रेडिंग का भी काम करती है, ठीक है। माइनिंग का एक्सप्लोरेशन, एक्सप्लोरेशन का मतलब होता है रिसर्च, पता लगाना मिनरल कहाँ है नहीं है, ये सब मिनरल का खोज करना। माइनिंग का मतलब होता है उस मिनरल को निकालना, ठीक है। ट्रेडिंग का मतलब होता है उस पर डील करना, कौन कौन सा चीज़ का, तो आयरन का ट्रेडिंग करती है, क्रोमेट का ट्रेड, क्रोम का ट्रेड करती है, क्रोमाइट उसको हम लोग बोलते हैं, शॉर्ट में क्रोम भी लिखा जाता है, और बॉक्साइट ओर का जिससे एल्युमिनियम वगैरह बनता है, है ना, ये सब चीज़ का ट्रेडिंग और एक्सप्लोरेशन माइनिंग वगैरह करती है। तो ये बेसिकली कहा जाएगा कि ये मेटल माइंस की एक कंपनी है। इसका कोल माइंस का भी कुछ माइंस अभी है, रिसेंटली ओपन हुआ है। तो ये इसमें बता रहा है कि इसी को डेवलप करने के लिए, जो मिनरल है उसको डेवलप करने के लिए वॉक इन इंटरव्यू निकाला गया है। इसका टर्नओवर भी काफ़ी अच्छा है, एनुअल टर्नओवर पाँच हज़ार पाँच सौ सतासी करोड़ रुपया टर्नओवर है, इसीलिए तो इसको पीएससी का दर्जा मिला हुआ है। इसमें वैकेंसी जो बेसिकली निकाला गया है वो कुछ इस तरह से है। Foreman का वैकेंसी है, टोटल मिलाकर के अगर बात करेंगे टोटल वैकेंसी कितना है, तो टोटल वैकेंसी है दस। Foreman का टोटल दस वैकेंसी है, जिसमें से पाँच अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है, पाँच state EBC economically backward condition वालों के लिए है, एससी के लिए दो है और एसटी के लिए तीन है। इसी तरह से सर्वेयर का बात करेंगे तो चौदह वैकेंसी है टोटल, चार अनरिजर्व कैटेगरी वालों के लिए है, एससी के लिए तीन है, एसटी के लिए सात है। माइनिंग मेट कैटेगरी थ्री में रखा गया है इसमें, जिसमें पचास वैकेंसी है टोटल, अठारह अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है, एस ई बी सी के लिए दो है, एससी के लिए दस है और एसटी के लिए बीस है। टोटल वैकेंसी सेवेंटी फोर है, जिसमें सत्ताईस अनरिजर्व कैटेगरी वालों के लिए और बाकी ये सब देख लीजिएगा। तो कुल मिलाकर के माइनिंग मेट का बहुत ही भयंकर वैकेंसी निकाला गया है, बहुत ही अच्छा वैकेंसी निकाला गया है, क्योंकि पचास सीट का माइनिंग मेट का वैकेंसी जनरली देखने को हम लोग को नहीं मिलता है, इसीलिए इसको हम अच्छा वैकेंसी कह सकते हैं। Foreman का भी दस सीट का वैकेंसी है, ठीक है। का कुछ रिजर्वेशन वगैरह नॉर्म्स पढ़ते हैं। सबसे पहले बोला है reservation for women, P W D, ex serviceman, supports sports person shall be as per government norms, ठीक है। इसके बाद बोला गया है कि वुमेन कैंडिडेट अगर हैं तो जो कैटेगरी में उनको फुलफिल किया जा सकता है वही अब भर सकते हैं। इसके बाद एक और बात यहाँ पे लिखा हुआ है जो कि डिसअपॉइंटिंग भी है। यहाँ पे लिखा हुआ है candidates belonging to domicile of Odisha shall only shall be considered for the above non executive post. मतलब जितने भी पोस्ट मैंने आपको अभी दिखाए वो सभी के सभी जो डोमिसाइल ऑफ उड़ीसा है, डोमिसाइल ऑफ उड़ीसा का मतलब ऐसा नहीं कि एक साल से रह रहे हैं, नहीं, डोमिसाइल का मतलब है जिनका रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट उड़ीसा गवर्नमेंट का बना हुआ है, नियोजन वाला, नियोजन मतलब एम्प्लॉयमेंट वाला, वही इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपका नहीं है तो फिर आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। झारखंड से हैं नहीं अप्लाई कर सकते हैं, बिहार से हैं नहीं अप्लाई कर सकते हैं, बंगाल से हैं नहीं अप्लाई कर सकते हैं। आप अगर उड़ीसा के हैं, डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, तब अप्लाई आप कर सकते हैं। तो चलिए आगे और कुछ चीज़ों को देख लेते हैं। तो सैलरी बहुत अच्छी इसमें मिल रही है। अगर मैं बात करूँ Foreman सर्टिफिकेट वालों का, तो Foreman सर्टिफिकेट वालों का भी बहुत ही अच्छा सैलरी इसमें दिया जा रहा है, ठीक है। जैसे स्टार्टिंग है पैंतीस हज़ार चार सौ, पे स्केल है पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक जाएगा। नाइन्थ पे, पे स्केल के हिसाब से आपको सैलरी दिया जाएगा, रिवाइज्ड है दो हज़ार सत्रह के हिसाब से। Foreman के लिए आपको Diploma Mining होना चाहिए, साथ ही साथ Foreman सर्टिफिकेट होना चाहिए। ओवरमैन सर्टिफिकेट चलेगा क्या? नहीं चलेगा। ओवरमैन सर्टिफिकेट नहीं चलेगा, आपको foreman certificate metalliferous mines regulation के हिसाब से एम एम आर 1961 के हिसाब से होना चाहिए। इसमें भी एज लिमिट दिया गया है अठारह से बत्तीस साल, बाकी age relaxation as per government of Odisha. Second post है सर्वेयर का। सर्वेयर का भी सैलरी वही है जो आपका Foreman का है, ठीक है। इसमें भी पैंतीस हज़ार चार सौ वगैरह वगैरह दिया गया है। Diploma Mining है या सर्वे किए हैं तो आप चल जाएगा। साथ ही साथ आपके पास सर्वेयर सर्टिफिकेट होना चाहिए, डी जी एम एस के द्वारा जो एग्जाम लिया जाता है वो सर्वेयर वाला, ठीक है। इसमें माइनिंग किए हैं और सर्वेयर सर्टिफिकेट है तो ये आपको बेनिफिट मिल जाएगा। एज लिमिट वही है अठारह से बत्तीस साल। Mine Mate का अगर बात करेंगे तो बाईस हज़ार चार सौ रुपया सैलरी है, ये धीरे धीरे बढ़ेगा, उनसठ उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये तक है। टेंथ क्लास पास है, साथ ही साथ Mine Mate का सर्टिफिकेट आपके पास है मेटलिफेरस माइंस रेगुलेशन के हिसाब से, तब अप्लाई कर सकते हैं। माइनिंग सरदार वाला चलेगा क्या? नहीं चलेगा माइनिंग सरदार वाला। मेटलिफेरस माइंस रेगुलेशन के हिसाब से Mine Mate होता है, तो वही वाला सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी रिलैक्सेशन कैटेगरी यहाँ पर दिया हुआ है, इसको मैं अपना टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा। आप टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं और आगे वहाँ पे आपको नोटिस वगैरह मिल जाएगा। इसके बाद है कि <clears throat> कहाँ पे होगा, क्या होगा, तो देखिए यहाँ पे जो एड्रेस दिया गया है, community centre OMC colony of regional office, Barbil district Keonjhar. ये उड़ीसा का जहाँ पे सेंटर दिया गया, ये वेन्यू ऑफ इंटरव्यू है। इस जगह पे आपको एग्जामिनेशन मतलब इंटरव्यू आपका होगा, वॉक इन इंटरव्यू है, मतलब पूछा जाएगा ओरल एग्जाम जैसा। Foreman, सर्वेयर और Mine Mate. Foreman का टाइमिंग है पंद्रह तारीख को सुबह सुबह आठ बजे। सर्वेयर का और Mine Mate का टाइमिंग है सोलह फरवरी को आठ बजे सर्वेयर वालों के लिए और Mine Mate वालों के लिए ग्यारह बजे। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा अगर आप देख रहे हैं तो।
तो यहाँ पे आपको जाना है। और यहाँ पे मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा, अगर आप उड़ीसा से हैं, आपके पास रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट है, तो आपको बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी मिला है। यकीन मानिए आपको बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी मिला है। पहली बात तो पब्लिक सेक्टर यूनिट है, उसके बाद गवर्नमेंट अंडरटेकिंग आपको जॉब मिलेगा। मतलब ऐसा नहीं कि प्राइवेट में ओएमसी के अंदर में आप खट रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट के अंदर आपको निकाल देगा, नहीं, परमानेंट जॉब है। पीएसयू में जॉब मिल रहा है, वैकेंसी पहले से ख़त्म कर दिया गया है रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट मांग के। इसके बाद अगर आप यहाँ पे जाते हैं तो वॉक इन इंटरव्यू है, एग्जामिनेशन तो एग्जामिनेशन उतना लफड़ा वगैरह कुछ है नहीं, ठीक है, है ना। इसके बाद यहाँ पे जो इंटरव्यू होगा, यहाँ पे एक और फ़ायदा आपको मिलेगा <coughs> ठीक है। फ़ायदा क्या होगा, सिर्फ टेक्निकल राउंड से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपको जीके पढ़ना है नहीं, जीएस पढ़ना है नहीं, मैथ पढ़ना है नहीं, रीजनिंग पढ़ना है नहीं, सिर्फ टेक्निकल चीज़ पढ़ना है। टेक्निकल चीज़ में आपको क्या क्या पढ़ना है, एमएमआर पढ़ना है, मेटल माइंस रेगुलेशन पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद माइंस एक्ट, माइंस रूल, ये सब लेजिस्लेशन वाला पूरा पेपर चार्ट लीजिएगा, आपका आराम से निकलेगा। और माइनिंग सरदार ओवरमैन लेवल का मतलब माइनिंग मेट और Foreman लेवल का काफ़ी आसान होता है। तो बहुत ही अच्छा आपके लिए अपॉर्चुनिटी है, आप इसको छोड़िएगा नहीं। इसको अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको इसी वेबसाइट पे जाना है और यही वाला नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है। यहाँ पे देखिएगा एक एडवर्टाइजमेंट वगैरह ये सब आ रहा है, देखिए ये फॉर्म आ रहा है, इस फॉर्म को डाउनलोड कीजिएगा, मैं टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा इसको। इन दोनों पेज को प्रिंट कीजिएगा, इसको अच्छे से भर लीजिएगा। भरने के बाद यहाँ पे दिया हुआ है कि कुछ कुछ चीज़ आपको इनक्लोज भी करना है, अटेस्टेड कॉपी। तो जो भी आपके पास सर्टिफिकेट है <coughs> वो सभी के सभी आपको इनक्लोज करना पड़ेगा। जैसे डिप्लोमा है तो डिप्लोमा करना पड़ेगा, टेंथ का करना पड़ेगा, उसका सबका जेरेक्स, सेल्फ अटेस्टेड कॉपी जो जेरेक्स है उसको अटैच करना पड़ेगा और ओरिजिनल आपको फाइल में लेके जाना पड़ेगा। सारा का सारा डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना पड़ेगा। जो यहाँ पे वेन्यू दिया हुआ है इस वेन्यू पे, बाकी कुछ और भी छोटे छोटे इंस्ट्रक्शन हैं, आप उसको पढ़ लीजिएगा, मैं इसको अपने टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा। और I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और मेटल माइंस से रिलेटेड कुछ और भी मैं सोच रहा हूँ कि मैं स्टार्ट करूँ, तो अगर आप मेटल माइंस से हैं तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्योंकि मुझे जानना है कि यार मेटल माइंस के कितने कैंडिडेट हैं जो मेरे वीडियोस को देख रहे हैं। क्योंकि मेटल माइंस के लिए भी मैं जैसे कोल माइंस के लिए इतना कुछ कर रहा हूँ, तो इसी तरह से मेटल माइंस के तरफ भी मैं देखना चाहता हूँ कि क्या मैं कर सकता हूँ, कितना कुछ कर सकता हूँ, जितना कुछ भी कर सकता हूँ आपके लिए करूँगा। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप मेटल माइंस के हैं या नहीं है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए keep watching, keep supporting, till then जय हिंद।